उमरान मलिक की तेज गेंद पर खड़ा हुआ अजीब विवाद। क्या उमरान ने डाली सबसे तेज गेंद?
10 जनवरी को खेले गए भारत बनाम श्रीलंका के बीच पहले वनडे मुकाबले में भारतीय तेज गेंदबाज और स्पीडस्टर कहलाए जाने वाले युवा तेज गेंदबाज उमरान मलिक ने वनडे क्रिकेट में भारत के लिए सबसे तेज गेंद फेंकी। उन्होंने चौदहवें ओवर में एक सौ छप्पन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गेंद डालते हुए सभी को हैरान कर दिया। उमरान मलिक की गेंदबाजी देखने के बाद तो अब कई दिग्गज ये भी कह रही हैं कि जल्द ही उमरान मलिक शोएब अख्तर का भी रिकॉर्ड तोड़ देंगे। लेकिन अभी तो रुको जरा, सब्र करो, क्योंकि उमरान मलिक के इस तेज गेंद को लेकर एक विवाद भी खड़ा हो गया है। अब भला एक सौ छप्पन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गेंद डालने के बाद खुशियां मनाई जाती हैं, विवाद तो क्यों खड़ा हो रहा है? चलिए आपको बता दें कि असल में ये विवाद पैदा कैसे हुआ है। आपको बता दें कि जितने भी भारतीय दर्शक स्टार स्पोर्ट्स का हिंदी चैनल देख रहे थे तो उसमें सभी को ये नजर आया कि टीम इंडिया के तेज गेंदबाज उमरान मलिक ने एक सौ छप्पन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गेंद फेंकी है। लेकिन वहीं जिसने भी इंग्लिश कमेंट्री वाला चैनल देखा तब सभी हैरान रह गए, क्योंकि हिंदी कमेंट्री वाले चैनल पर जहां एक सौ छप्पन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार की स्पीड दिखाई जा रही थी, वहीं उस ही गेंद को इंग्लिश कमेंट्री वाले चैनल पर एक सौ पैंतालीस दशमलव सात किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गेंदबाजी दिखाई गई। यानी कि दो अलग-अलग चैनल्स पर दो अलग-अलग स्पीड दिखाई गई और यहां पर एक विवाद खड़ा हो गया कि क्या असल में उमरान मलिक ने भारत के लिए वनडे में सबसे तेज गेंद फेंकी या फिर नहीं। अब सच्चाई क्या है ये तो कोई नहीं जानता है, क्योंकि ये तो एक टेक्निकल मिस्टेक है। अब इस सिचुएशन में कौन सी स्पीड मानी जाएगी? आपको बता दें, जब अलग-अलग चैनल्स पर दो अलग-अलग स्पीड दर्शाई जा रही है तो ऐसे में एक सौ छप्पन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार वाली गेंद उमरान मलिक के खाते में जोड़ी जाएगी और यही गेंद भारत के लिए वनडे में सबसे तेज मानी जाएगी। यानी कि एक बात तय है कि अब उमरान मलिक भारत के लिए टी ट्वेंटी, वनडे और आईपीएल में सबसे तेज गेंद फेंकने वाले गेंदबाज बन गए हैं। उमरान मलिक की गेंदबाजी की बात करें तो उन्होंने श्रीलंका के विरुद्ध पहले वनडे में आठ ओवर में इकसठ रन खर्चे, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने तीन विकेट भी अपने नाम किए। अंत में दासुन शनाका ने उमरान मलिक में भी मार लगाई, लेकिन टीम को पहले तीन झटके दिलाने में भी उमरान मलिक का बहुत बड़ा हाथ रहा। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वन इंडिया के साथ।